Welcome to Code Bashers. ये वीडियो हमारे maximum sum subarray question के पार्ट 2 है। हम पार्ट 1 ऑलरेडी बना चुके हैं। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके पार्ट 1 देख सकते हैं। पार्ट 1 में हमने इस क्वेश्चन की दो अप्रोचेज डिस्कस करी थी, जो कि है ON cube approach and ON square approach. इस पार्ट में हम इसकी मोस्ट ऑप्टिमल अप्रोच डिस्कस करेंगे, जो कि है kadane's algorithm. ये हमारा O of n यानी सिंगल ट्रेवर्सल ऑफ एरे में काम कर देती है। अब हम इस अप्रोच को डिस्कस कर लेते हैं। इस अप्रोच को मैं आपको एरे पे ट्रेवर्स करके समझाऊंगा कि ये कैसे अप्रोच काम कर रही है। इसके लिए मैंने दो वेरिएबल ले लिए हैं, एक है करंट सम और दूसरा है मैक्स सम। करंट सम मेरा अब तक का जो भी सम है वो स्टोर करेगा और मैक्स सम मेरा अब तक का जितना भी अभी तक मैक्सिमम रह चुका है उसको स्टोर करेगा। करंट सम को मैंने 0 से इनिशियलाइज करा है और मैक्सिमम सम को मैंने -4 से इनिशियलाइज करा है। -4 इसलिए करा है क्योंकि वो एरे का फर्स्ट एलिमेंट है। सो अब हम ट्रेवर्सल स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला जो हमने एक पॉइंटर लिया है जो हमारे एरे के 0th index से पॉइंट करेगा। अब हमने अपने करंट सम में पॉइंटर की वैल्यू को ऐड कर दिया। 0 में जब हमने -4 ऐड किया तो हमारा करंट सम हो गया -4। अब हमने इस करंट सम जब -4 हो चुका है, हमने इसको अपने मैक्स सम से कंपेयर किया। मतलब कि अगर ये करंट सम मैक्स सम से बड़ा है तो मैक्स सम अपडेट हो जाएगा और अगर नहीं है तो मैक्स सम अपडेट नहीं होगा। अब हम इसके बाद एक चेक और लगाएंगे। इसका एक चेक और क्या लगाएंगे कि अगर अब हमारा करंट सम नेगेटिव है तो हम करंट सम को 0 कर देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने करंट सम को 0 क्यों कर दिया, तो एक बार आपको मैं एग्जाम्पल दिखा देता हूँ कि लेट सपोज मेरा अभी भी करंट सम -4 ही है। अब जब मेरा पॉइंटर जो है वो आगे इंक्रीमेंट हो गया है, तो अब जब वो 1 पे है तो मैं करंट सम में वैल्यू ऐड करूँगा। -4 में जब 1 ऐड करूँगा तो वो -3 बनेगी। तो आप देख सकते हैं कि जो मेरी 1 की स्ट्रेंथ थी, जब मैंने नेगेटिव वैल्यू को, जो करंट सम मेरा नेगेटिव था उसको जब मैंने पॉजिटिव वैल्यू में ऐड करा तो जो मेरे पॉजिटिव वैल्यू की स्ट्रेंथ है वो गिर गई। मतलब जो मेरी 1 की स्ट्रेंथ थी वो ओरिजिनली 1 थी, लेकिन जब अब मैंने -4 में 1 को ऐड किया तो उसकी स्ट्रेंथ गिर के -3 हो गई है। और हमें इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं करना है, हमें मैक्सिमम फाइंड करना है। तो अगर मेरा करंट सम नेगेटिव ही रहेगा तो जब मैं उसमें पॉजिटिव वैल्यू को ऐड करूँगा तो मेरे पॉजिटिव वैल्यू की स्ट्रेंथ गिर जाएगी और हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो इसीलिए पॉजिटिव वैल्यू की स्ट्रेंथ को मेंटेन करने के लिए हमें जब भी करंट सम अगर हमारा नेगेटिव है, जैसे -4 था, उसको हमें 0 कर देना है। और अब करंट सम 0 कर दिया है। अब हमारा पॉइंटर जो -4 पे था वो इंक्रीमेंट होकर 1 पे आ गया है। अब जब करंट सम में हम वैल्यू ऐड करेंगे तो ये 1 हो जाएगी। अब हमने देखा कि करंट सम और मैक्स सम में से करंट सम बड़ा है, तो हमने अपने मैक्स सम की वैल्यू को अपडेट कर दिया, 1 कर दिया। अब करंट सम हमने चेक करा कि क्या वो नेगेटिव है, वो नेगेटिव नहीं है, इसलिए हमने उसको 0 नहीं करा। अब हमारा पॉइंटर, ये जो पॉइंटर है ये इंक्रीमेंट होगा। अब 3 पर आ चुका है करंट सम 3। अब करंट सम में हमने 3 ऐड कर दिया तो ये 4 हो गया। अब हमने देखा कि क्या हमारा करंट सम मैक्स सम से बड़ा है, हाँ है, तो हमने मैक्स सम को अपडेट कर दिया। अब करंट सम नेगेटिव नहीं है इसलिए हमने उसको 0 नहीं करा। अब हमारा पॉइंटर इंक्रीमेंट हुआ। अब हमारा करंट सम बन गया 2, 4 था उसने -2 करा तो हमारा 2 आ गया। अब क्या करंट सम मैक्स सम से बड़ा है? नहीं है, तो हमने कुछ नहीं करा, अपडेट नहीं करा मैक्स सम को। क्या करंट सम नेगेटिव है? नहीं है नेगेटिव। तो अब हमने दोबारा पॉइंटर इंक्रीमेंट कर दिया। अब हमने करंट सम में फिर से वैल्यू ऐड करी तो ये वैल्यू हो गई 8। अब क्या हमारा करंट सम मैक्स सम से बड़ा है? हाँ है, तो हमने वैल्यू कर दी अपडेट यहाँ पर 8। अब पॉइंटर इंक्रीमेंट करा, यहाँ पर 2 आ गया। करंट सम में ऐड करी वैल्यू तो यहाँ पर 10 हो गया। 10 मैक्स सम से बड़ा है? हाँ है, तो हमने मैक्स सम को अपडेट कर दिया। अब करंट सम नेगेटिव नहीं है तो हमने उसको 0 नहीं करा। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि पहले हमें करंट सम और मैक्स सम को कंपेयर करना है, उसके बाद हमें चेक करना है कि क्या करंट सम नेगेटिव है। अब हमने अपडेट करा, करंट सम हो गया 9, तो हमारा करंट सम मैक्स सम से बड़ा नहीं है। अब हमने फिर से पॉइंटर अपडेट करा, अब हो गया -4। तो हमने देखा कि क्या ये 9 - 4 5, क्या ये मैक्स सम से बड़ा है? नहीं है, तो हमने फिर से पॉइंटर अपडेट करा, -7, 5 - 7 is -2। अब हमने पहले चेक करा कि क्या ये मैक्स सम से बड़ा है? नहीं, ये मैक्स सम से बड़ा नहीं है। अब हमने चेक करा कि क्या ये नेगेटिव है, अगर हाँ ये नेगेटिव है तो हम इसको 0 कर देंगे। और अब हमने पॉइंटर अपडेट करा और हमारा एरे एंड हो गया। अब जब हमारा एरे एंड हो गया, जो वैल्यू हमारे मैक्स सम में है वही वैल्यू हमारे मैक्सिमम सब एरे की वैल्यू है। अब हम इस अप्रोच का code देख लेते हैं। सो गाइज, जो मैं code लिख रहा हूँ वो मैं लीट कोड पे लिख रहा हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन बिल्कुल सेम है कि हमें एक एरे दे रखा है, उसमें से maximum subarray sum find करना है। सो हम code अपना बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे जैसे हमने डिस्कस किया था अप्रोच में। तो मैं यहाँ पे दो वेरिएबल ले लूँगा, इंट करंट सम जिसको मैं 0 से इनिशियलाइज करूँगा, और एक वेरिएबल ले लूँगा मैं इंट मैक्स सम जो अभी तक का मेरा मैक्सिमम सम स्टोर करेगा, और उसको मैं करूँगा अपने एरे के 0th position से इनिशियलाइज। तो और लूप चलाऊंगा for int I equal to 0, I I less than array की लेंथ तक, nums dot size I plus plus. अब मैं अपने करंट सम में ये वाला नम्स आई यहाँ जहाँ पर मेरा पॉइंटर है उसको ऐड कर दूंगा। अब मैं चेक करूँगा कि मेरा करंट सम बड़ा है या मेरा मैक्स सम। If मेरा करंट सम जो है is greater than max sum, तो मैं अपना मैक्स सम अपडेट कर दूंगा। और अब मैं एक और चीज़ चेक करूँगा कि क्या मेरा करंट सम जो है वो लेस देन 0 है, मतलब नेगेटिव है। अगर नेगेटिव है तो वहाँ पे मैं अपना करंट सम को 0 कर दूंगा और यहाँ से मैं रिटर्न करूँगा अपने मैक्स सम की वैल्यू। अब यहाँ पर हम एक बार बेस केस देख लेते हैं कि अगर मेरे नम्स का जो साइज़ है, जो लेंथ ऑफ एरे है वो 0 है तो मैं रिटर्न कर दूंगा 0 नम्स। और अगर इफ़ मेरा जो एरे की लेंथ है वो 1 है तो मैं रिटर्न कर दूंगा 1, रिटर्न नम्स 0। एक बार code को रन करके देख लेते हैं। सो ये करेक्ट दे रहा है। अब सबमिट करके देख लेते हैं एक बार code को। सो गाइज ये पूरा सबमिट हो चुका है। ये code 100% ऑप्टिमाइज्ड code है। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।